हेलो दोस्तों, Quick IAS में आपका स्वागत है। बीपीएससी का एग्जाम 12 फरवरी को है, 68 बीपीएससी का, और साइंस से जुड़े हुए कुछ बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं, उनकी सीरीज हम लोग शुरू कर रहे हैं। आज ये पहली सीरीज का ये पहला पार्ट है। ऐसे ऐसे 10, कम से कम 8 से 10 पार्ट जो है साइंस के, ज्योग्राफी के, पॉलिटी के अलग-अलग सब्जेक्ट के लाए जाएंगे और आप लोग उस क्वेश्चन को, सारे क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से उसको देख लीजिएगा। ये सब क्वेश्चन ही बार-बार आते हैं एग्जाम में, उन्हीं सब क्वेश्चन को लाया गया है जिससे आपका क्वेश्चन सुने रहेंगे, वीडियो को देखे रहेंगे, याद हो जाएगा और आपका क्वेश्चन गलत नहीं होने पाएगा। हम लोग चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्राकृतिक पदार्थ में लौह विद्यमान होता है? ऐसा कौन सा प्राकृतिक पदार्थ है जिसमें लोहा विद्यमान होता है? तो वो है आपका मायोग्लोबिन। मायोग्लोबिन में लोहा विद्यमान होता है, ये प्राकृतिक पदार्थ है। दूसरा क्वेश्चन है, जीन के भीतर अनुक्रम आधार में परिवर्तन कहलाता है क्या? ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। उत्परिवर्तन, प्रतिरूपण, संयोजन, प्रजनन। तो इसका आधार आंसर है उत्परिवर्तन। जो जीन होता है उसके अंदर जो परिवर्तन होता है उसको हम लोग उत्परिवर्तन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फायर अलार्म में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? जो फायर अलार्म होता है उसमें किसका उपयोग किया जाता है? तो फोटो सेल का, पानी का, सौर सेल का या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा फोटो सेल। फोटो सेल का यूज होता है फायर अलार्म में। ऐसा क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? यह क्वेश्चन कई बार आ चुका है। यकृत में या मुख में, छोटी आंत में या आमाशय में। तो ये जो है आमाशय में जो है, स्टोमच में जो है ये प्रोटीन का पाचन शरीर में होता है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन मनुष्य में रक्त के जमने के लिए उत्तरदायी है? तो इसमें है vitamin K, vitamin E, vitamin A, vitamin C. तो हमारे शरीर में जो रक्त जम जाता है, अगर मान लो किसी का शरीर कट जाता है तो जो रक्त निकलता है और रक्त थोड़ा देर बाद जम जाता है। अगर रक्त जम जाता है इसका मतलब है कि उसके अंदर विटामिन के की मात्रा भरपूर है। अगर वह नहीं जमा तो इसका मतलब उसके अंदर रक्त बहता रहेगा और रक्त अगर नहीं जमेगा तो उसके अंदर विटामिन के की मात्रा जो है इसका मतलब वो कम है। तो अगर एग्जाम में आ जाए कि कौन सा विटामिन से मनुष्य में थक्का नहीं बनता है, रक्त जमना नहीं पाता है, तो विटामिन के है। उसका आंसर है विटामिन के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मस्तिष्क, जो मस्तिष्क होता है मानव का, वो हृदय गति को नियंत्रित करने के लिए उत्तरदायी होता है, बिल्कुल सही है। यह शरीर के लिए, क्या यह शरीर के संतुलन के लिए उत्तरदायी होता है, बिल्कुल सही। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव आहार में पॉलिश किए हुए चावल के उपयोग से निम्नलिखित में से कौन सा रोग होता है? जो पॉलिश किया हुआ चावल होता है, जब उसको खाया जाता है तो उससे कौन सा रोग मानव में हो सकता है? सूखा रोग या रक्ताल्पता, घेघा या बेरी बेरी। तो इसका आंसर है बेरी बेरी। बेरी बेरी नामक रोग हो जाता है अगर हम चावल का जो है पॉलिश किया हुआ चावल खाते हैं तो। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलाने को आया है ये, इसमें आंसर मिलाना है। जैसे क्वेश्चन पूछा है कि सोडियम धातु है, इसका विशेषता क्या है? तो सोडियम को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। तो ए का चार है, तो अब यहाँ देखिएगा कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आता है तो हमें पहले फिफ्टी फिफ्टी कर लेना चाहिए। तो ए का चार है, तो ए का चार केवल दो में है, तो इन दोनों में नहीं है, तो ये दो आंसर कट गया। अब आंसर पचास परसेंट हो गया। पारा क्या होता है? तो पारा जो होता है ये ये आ, पारा जो होता है ये जो है काम क्या करता है? तो पार चांदी, पहले हम चांदी की बात कर लेते हैं। तो चांदी क्या होता है? ये विद्युत विद्युत का सुचालक होता है, विद्युत को बहुत तेजी से इसमें प्रवाहित हो जाती है। सीसा क्या होता है? विद्युत का कुचालक होता है और पारा कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में विद्यमान रहता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज्यादा आते हैं, तो इसको भी हमें जानने की जरूरत है। विटामिन, इसका है आंसर है सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कृत्रिम पदार्थ नहीं है? फाइब फाइब्राइन, लेक्सान, नियोप्रीन या टेफ्लान। तो इसका आंसर हो जाएगा टेफ्लान। ये कृत्रिम पदार्थ नहीं है, ये प्राकृतिक पदार्थ है टेफ्लान, बाकी सब कृत्रिम पदार्थ हैं, इनको बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार दी किसमें दिया गया था? सापेक्षता के सिद्धांत के लिए दिया गया था, या फिर उनको जो है प्रकाश विद्युत प्रभाव के सिद्धांत के लिए दिया गया था, विशिष्ट ऊष्मा के सिद्धांत के लिए दिया गया था, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, ये बहुत, ये क्वेश्चन कम से कम दस बार एग्जाम में आ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है। तो भूकंप की तीव्रता का मापन रिएक्टर पैमाने पर किया जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? इसमें दे रहा है कि ओडोमीटर का उपयोग किसमें कहते हैं? तो ओडर, ओडोमीटर का उपयोग करते हैं वाहनों के पहिए द्वारा तय की गई दूरी को मापने के लिए। ओडोमीटर का प्रयोग करते हैं विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने के लिए। ऑडियोमीटर का प्रयोग करते हैं ध्वनि तीव्रता मापन के लिए, जबकि एमीटर का उपयोग नहीं किया जाता है विद्युत शक्ति के मापन के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, जैसे पहला क्वेश्चन है इसमें लैक्टोज जो है, लैक्टोज जो है इसे खट्टा दूध, दूध का जो खट्टापन होता है वो लैक्टोज के कारण हो जाता है। जो सोडा वाटर होता है उसमें कार्बोनिक अम्ल पाया जाता है। लाल जो चींटी होती है पेड़ों पर उसमें फार्मिक अम्ल पाया जाता है, लेकिन अंगूर में टार्ट्रिक अम्ल नहीं पाया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें जो है दूसरा अम्ल पाया जाता है, एसिटिक पाया जाता है। तो ये हो गया आंसर हो गया डी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से किस विस्फोटक का नाम नोबेल तेल है? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है कि ऐसा कौन सा जो है विस्फोटक है जिसका नाम नोबेल तेल रखा गया है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है। तो याद रखिएगा इसका जो आंसर है वो है हो जाएगा T N G. T N G का जो फुल फॉर्म होता है ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन होता है। ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन इसका फुल फॉर्म होता है और इसको नोबेल तेल के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक फल पकाने वाला पदार्थ हार्मोन है? तो याद रखिएगा प्राकृतिक ऐसा कौन सा हार्मोन है जिससे फल को पकाया जाता है? तो वह है एथिलीन। एथिलीन का उपयोग किया जाता है फल को पकाने के लिए। और देखा होगा जो फल विक्रेता होते हैं वो इसको रखे रहते हैं और इसी को डुबो करके और ये हार्मोन को लगा करके, और आजकल ये बिकता भी है मार्केट में, और उसी से फलों को पकाते हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन, ये सॉरी माफ करिएगा, हीमोफीलिया, सॉरी माफ करिएगा, हीमोफीलिया, हीमोफीलिया एक रोग होता है, इसे रक्त, अधि रक्त स्वाद कहते हैं। एक पूछा गया है एग्जाम में इससे क्या होता है, यह कौन सा रोग होता है? या जीवाणु रोग होता है, विषाणु रोग होता है, एक प्रदूषित रोग होता है या एक अनुवंशिक रोग होता है? तो ये एक आनुवंशिक रोग होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ भंडारित होता है? मतलब मानव शरीर में ए कहाँ पर, विटामिन ए कहाँ पर इकट्ठा होता है? तो यकृत में, त्वचा में, फुसफुस में या फुक्स, या फुफ्फुस में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है यकृत में, लीवर में ही विटामिन ए भंडारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मुख्यतः किसके लिए सीटेन संख्या गुणवत्ता जो है के लिए मापा जाता है? याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि जो डीजल होता है, डीजल को सीटेन संख्या के द्वारा मापा जाता है। सीटेन संख्या के द्वारा ही पता लगाया जाता है डीजल की मापन, डीजल की गुणवत्ता का पता लगाने के लिए अगर पूछे, एग्जाम में पूछा जाए कि कौन सा ऐसा जो है क्या प्रयोग किया जाता है डीजल को मापने के लिए, तो सीटेन संख्या को प्रयोग किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप हार्मोन है? हार्मोन मानव में भी होते हैं और पौधों में भी होते हैं। तो इसमें जो है, जो हार्मोन है जो पौधों में पाया जाता है उसका नाम है साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन नामक पौधा होता है, ये माफ करिएगा हार्मोन होता है और ये पौधों में पाया जाता है। नेक्स्ट है, पपीते में पीले रंग का कारण क्या है? जो पपीता होता है उसे पीले रंग का कारण क्या होता है? तो उसका कारण जो होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, कैरिका जेथलिन। यही जो है बेटा, ये आंसर जो बी है यही है पपीते में पीले रंग का कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? खेती है और खेती का नामकरण है। फूलों की खेती को क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चर कहा जाता है। फसलों की खेती को एग्रोनॉमी कहा जाता है। सब्जियों की खेती को हॉर्टिकल्चर नहीं कहते हैं, इसको ओलेरीकल्चर कहते हैं। और फलों की खेती को पोमोलॉजी। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। इस तरह के क्वेश्चन बहुत बार आते हैं एग्जाम में, तो आप लोग याद रखिएगा कि जो सब्जियों की खेती होती है वो ओलेरीकल्चर के तहत होती है, ना कि हॉर्टिकल्चर के तहत होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, फसलों में पर्णीय छिड़काव के लिए सबसे उपयुक्त उर्वरक कौन सा होता है? जब कोई भी फसल होती है, जब उसमें फूल आता है तो फूल आने पर ऐसे कौन सा चीज होता है जिसका छिड़काव किया जाता है? तो वह है यूरिया। यूरिया का छिड़काव होता है जब फलों में, फसलों में जो है फूल आते हैं तो। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में फ्लोएम का मुख्य मुख्यतः उत्तरदायी किसके लिए है? तो फ्लोएम क्या काम करता है, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, तो याद रखिएगा फ्लोएम होता है, एक होता है जाइलम, एक फ्लोएम होता है और एक जाइलम होता है। तो फ्लोएम क्या काम करता है? फ्लोएम जो है आहार वाहन के लिए होता है। जैसे मान लीजिए ये पौधा है, ये पौधा है और ये जड़ है, तो फ्लोएम और एक जाइलम दोनों जो है एक टिश्यू होते हैं, टिश्यू कह सकते हैं, हिंदी में उसे ऊतक कहा जाता है। और ये काम क्या करते हैं, तो फ्लोएम क्या काम करता है, ये जड़ों से जो है पौधों तक आहार वाहन का काम करता है, आहार को पहुंचाता है, जो भोजन होता है पौधों का वो उसको पहुंचाता है। और जो जाइलम होता है वो जल को पहुंचाता है, पेड़ों तक जल को पहुंचाता है, जड़ से जल को ले जा करके और ऊपर तक पहुंचाने का काम करता है। तो याद रखिएगा इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा, आहार वाहन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षय रोग टीबी के परीक्षण हेतु विशिष्ट परीक्षण क्या होता है? मतलब अर्थात ये कि टीबी जो रोग होता है उसकी जांच के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो उसका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, इसका आंसर हो जाएगा डी, मोटोक्स का परीक्षण। मोटोक्स का जो परीक्षण होता है उसी के द्वारा टीबी का परीक्षण का पता लगाया जाता है और सरकार टीबी के टीबी को, को समाप्त करने के लिए 2025 का लक्ष्य रखा है कि भारत से टीबी को 2025 तक समाप्त किया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? तो पहला है आपका, इसमें कौन सा सही सुमेलित है, तो इसका हो जाएगा डी। जो न्यूरोलॉजी है वो तंत्रिका तंत्र के लिए होता है, बाकी इसमें जितना है वो वो सब रॉन्ग है। तो ये चिकित्सा की शाखा होती है और मानव के किस अंग के साथ उसका संबंध होता है, यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला अवस्थित है। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ है? लखनऊ में, नई दिल्ली में, पुणे में या हैदराबाद में? तो यह है आपका पुणे में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है। तो ये पुणे में है राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किलो बाइट तुल्य होता है। एक किलो बाइट में कितने बाइट्स होते, बाइट होते हैं? तो दस, एक हजार चौबीस बाइट होते हैं एक किलो बाइट में। ये क्वेश्चन कंप्यूटर का है, लेकिन ये कई बार पूछा जा सकता है भौतिक विज्ञान के अंतर्गत। निम्नलिखित में से कौन सा लौह धातु के क्षयकरण में आवश्यक है? इसका मतलब ये हुआ, क्वेश्चन का मतलब समझ लीजिएगा कि जो लोहा होता है, लोहे में जंग लगने का कारण क्या है? इसका मतलब यही है कि लोहे में जो जंग लगता है उसका कारण क्या है? तो केवल ऑक्सीजन या ऑक्सीजन और नमी, केवल हाइड्रोजन या हाइड्रोजन और नमी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ऑक्सीजन और नमी, तभी लोहे में जंग लगता है। आप देख सकते हैं लोहे में जंग लगने का कारण यही होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन आ चुका है। ऑडियोमीटर, गैल्वेनोमीटर, सोनार या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सोनार। इससे जो है महासागर में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाते हैं। जैसे मान लीजिए ये सागर का तल है और ये नितल है, तो यहाँ जहाज मान लो है, तो जहाज से सोनार की तरंग छोड़ी जाती है। अगर मान लो कोई वस्तु यहाँ है तो तरंग जल्दी लौट जाएगी, अगर तरंग यहाँ कोई वस्तु नहीं है तो तरंग देर में लौटेगी, तो इसका मतलब वहाँ गहराई ज़्यादा है और वहाँ गहराई कम है। ऐसे ही सोनार का प्रयोग किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अम्लों में से किस अम्ल का उपयोग कार बैटरियों में किया जाता है? जो कार की बैटरी होती है उसमें कौन सा अम्ल होता है? तो इसका इसका आंसर है सी, सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग किया जाता है कार की बैटरियों में। या अम्ल का उपयोग कौन सा एसिड होता है जो कार की बैटरी में होता है, तो आपको पूछा जाएगा तो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू के चिप्स प्लास्टिक के थैलों में कौन सी गैस होती है? इसका मतलब यही है कि कौन सी गैस होती है जो हम लोग चिप्स खाते हैं प्लास्टिक के, उसमें प्लास्टिक के जो थैली होती है जिसमें आलू के चिप्स होते हैं उनमें कौन सी गैस भरी होती है? तो नाइट्रोजन गैस भरी होती है। नाइट्रोजन आप जब कभी चिप्स का पैकेट खोलिएगा तो उसमें देखिएगा एक गैस निकलती है और वो गैस होती है नाइट्रोजन। नेक्स्ट है, त्रिको त्रिकोणीय हृदय पाया जाता है, त्रिकोष्ठीय सॉरी माफ करिएगा, त्रिकोष्ठीय हृदय पाया जाता है किसमें? तो त्रिकोष्ठीय जो हृदय होता है वो किसमें पाया जाता है? स्तनधारियों में, पक्षियों में, अभयचरों में या मछलियों में? तो ये होता है अभयचरीय, अभयचर जीवों में। अभयचर जीव उसे कहते हैं जो स्थल और जल दोनों में रह सकते हैं, जैसे मेढक। इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग दिया सलाई के निर्माण में किया जाता है? जो माचिस की तीली होती है, तो माचिस की तीली में फास्फोरस लगा होता है जो आग लेने का काम करता है, तो कौन सा फास्फोरस होता है? डाई फास्फोरस, काला फास्फोरस, लाल फास्फोरस या सिंदूरी फास्फोरस? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, लाल फास्फोरस। तो हम लोग घरों में रोज यूज करते हैं, लेकिन हमें यह नहीं पता होता है कि दिया सलाई में कौन सा फास्फोरस होता है, तो वो लाल फास्फोरस होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह है कि कह रहा है इसमें कौन सा कौन सा सही होगा।
ऑप्शन है केवल एक, केवल दो तीन, एक दो तीन या सभी सत्य है। तो इसका जो क्वेश्चन है आप पहले ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन पहले हम लोग ध्यान से पढ़ते हैं। हड्डियों में उपस्थित यौगिक कैल्शियम फास्फेट होता है, बिल्कुल सही। सिरका में उपस्थित अम्ल एसिटिक अम्ल, ये भी बिल्कुल सही। दूध का खट्टा होना लैक्टिक एसिड, ये भी बिल्कुल सही। फलों का पकना एथिलीन, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सभी सही है, आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो विटामिन ए से रतौंधी, विटामिन बी थ्री से पेलाग्रा, विटामिन डी से वर्णांधता, या विटामिन जो नेक्स्ट है फोलिक एसिड रक्ताल्पता, तो इसमें एनीमिया कहते हैं इसको, तो इसमें कौन सा नहीं होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, जो है इसका आंसर हो जाएगा सी, विटामिन डी जो है इससे कलर ब्लाइंडेड नहीं होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू का कारक है? तो बर्ड फ्लू का कारक कौन है? तो याद रखना H five N one, H five N one का जो ये कोड है बर्ड फ्लू का ही कोड है, यही एग्जाम में पूछा गया है कई बार, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस युग में सही सुमेलित नहीं है? विटामिन बी वन संतरा, यही गलत है, संतरा में विटामिन सी पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीव कोशिकाओं में आनुवंशिक लक्षणों के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी है? एंजाइम, हार्मोन, आरएनए या डीएनए? तो जो अब ये होते हैं आनुवंशिक लक्षण होते हैं या डीएनए से जुड़े होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, डीएनए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, टोकोफेरॉल बेरी बेरी को नहीं कहते हैं, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, इंसुलिन है, इंसुलिन क्या होता है? वसा होता है, विटामिन होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है या प्रोटीन होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रोटीन। तो इंसुलिन जो होता है वो प्रोटीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। हाइड्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है जो है वनस्पति तेल से वनस्पति घी को बनाने में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसका आंसर हो जाएगा ए।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन स्तन ग्रंथियों से दुग्ध का स्वाद होने में भूमिका निभाता है? तो माँ से जो दूध निकलता है, किसी भी जानवर हो या मानव हो, तो कौन सा ऐसा हार्मोन होता है जिससे दूध निकलता है? तो वो हार्मोन का नाम है ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन जो है ये हार्मोन से ही जो है ये हार्मोन निकलता है, तभी जो है स्तन से दूध निकलता है। नेक्स्ट है, गॉड पार्टिकल है। गॉड पार्टिकल क्या होता है? तो ये हिग्स बोसोन, हिग्स बोसोन नामक वैज्ञानिक ने ही गॉड पार्टिकल की खोज की थी, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, समुद्री घास निम्नलिखित तत्व का मुख्य और महत्वपूर्ण स्रोत होता है। तो आयोडीन का मुख्य स्रोत होता है समुद्री घास, क्योंकि समुद्री घास में, समुद्र में नमक ज्यादा पाया जाता है, तो ये आयोडीन, आयोडीन के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है। विद्युत चुंबकीय प्रेरक पर आधारित युक्ति कौन होती होती है? ये क्वेश्चन कई बार आ सकता है, आ चुका है। तो डायनेमो जो होता है, ये से डायनेमो को जो होता है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम करता है। ऐसा हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, ताप के निम्नलिखित में से किस पैमाने में ऋणात्मक मान नहीं होता है? तो कैल्विन, कैल्विन जो पैमाना होता है इसमें ऋणात्मक नहीं होता है। कैल्विन जैसे सेल्सियस में जीरो पर बर्फ जम जाती है और सौ पर पानी खोलने लगता है, तो जो कैल्विन पैमाना होता है दो सौ तिहत्तर पर पानी जम जाएगा और तीन सौ तिहत्तर पर पानी खोलने लगेगा। तो इसका भी वही सौ का अंतर है, लेकिन जहां पर सेल्सियस में जीरो होता है वहीं कैल्विन में जीरो का जो मान दो होता है वो दो सौ तिहत्तर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम प्रोटीनों को एमिनो अम्ल में बदलता है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर है ए, पेप्सिन बदलता है प्रोटीन को एमिनो अम्ल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति आवश्यक नहीं है? मतलब प्रकाश संश्लेषण होता है तो उसके लिए क्या आवश्यक नहीं है? सूर्य का प्रकाश, ऑक्सीजन, जल या सी ओ टू। तो याद रखिएगा, प्रकाश संश्लेषण में पौधे सी ओ टू को लेते हैं और ऑक्सीजन का उत्पादन करते हैं, इसलिए प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, माइक्रोस्कोप का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके अध्ययन के लिए किया जाता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा डी, सूक्ष्म और पास की वस्तुओं को जानने के लिए। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा इसका डी।
नेक्स्ट है, दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? तो जो दूध में मिल्क में डेंसिटी होती है वो किसके द्वारा मापा जाता है? तो लैक्टोमीटर के द्वारा मापा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। तो हम लोगों ने आज बीपीएससी के एग्जाम के थ्रू 50 क्वेश्चन साइंस के हम लोगों ने देखे हैं। इसी तरह के साइंस के और भी क्वेश्चन लगातार आते रहेंगे आपको, आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए जिससे क्वेश्चन इस बार गलत ना होने पाए, क्योंकि साइंस के कम से कम जो है कम से कम 35 क्वेश्चन, 30 से 35 क्वेश्चन आते हैं, तो वो गलत ना होने पाए। तो कोशिश यही है कि जो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा चर्चा में है, इंपॉर्टेंट है, उनको लगातार हमारे चैनल द्वारा दिया जाएगा। आपको वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, thank you.